Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक मिशन चला रहे हैं जिसका नाम है मिशन 2023, जिसमें ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स में आ सकते हैं, ऐसे क्वेश्चंस को हम बहुत ही अच्छे तरीके से आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने देखा था कुछ इंपॉर्टेंट ग्रामर के क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम में आए हुए थे। आज हम उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं और ये है सेकेंड पार्ट। तो आपके जो क्वेश्चंस हैं वो इस तरह से आते हैं, fill in the blanks using correct choice, और इनमें से आपको जो है दिए गए चॉइस में से आपको सेलेक्ट करने होते हैं, दिए गए जो ऑप्शंस हैं उनमें से आपको सेलेक्ट करने होते हैं और ये ग्रामर से रिलेटेड होते हैं। और ये आपके कितने नंबर के आते हैं? ये आपके पाँच नंबर के आते हैं। तो समझिए कि ये आपका पाँच नंबर आपका है। तो देख लेते हैं इनमें से जो आर्टिकल हो गया, डिटर्मिनर्स है, क्वेश्चन टैग है, प्रेपोजिशंस है, कंजंक्शन है, या फिर टेंस से रिगार्डिंग, टेंस से रिलेटेड जो है क्वेश्चंस आते हैं। तो देखते हैं, Sohan is blank only son of mister Sharma. इसमें तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, ए इन द, यानी तीनों आर्टिकल में से कौन से आ सकते हैं। तो इनमें से आने वाले हैं Sohan is the only son of mister Sharma, क्योंकि यहाँ पे देखिए ओनली, ओनली है, नेक्स्ट है, इस तरह के जो वर्ड रहते हैं ना, उससे ठीक पहले हम द या दी का यूज करते हैं। तो Sohan is the only son of mister Sharma. A और एन का यूज हमने पहले से जान लिया है। ए का यूज हम आ, कब करते हैं? तो ए का यूज हम जो है व्यंजन यानी कॉन्सोनेंट प्रोनाउंसिएशन से ठीक पहले करते हैं। एन का यूज वॉवल, वॉवेल यानी स्वर प्रोनाउंसिएशन से ठीक पहले करते हैं, एन का यूज। ओके, और एक चीज और है कि ए और एन ये दोनों वन का ही शॉर्ट फॉर्म है। नेक्स्ट देखते हैं, how blank money you want, many, much, any, क्या आएगा इनमें से? देखिए how much money you want, यहाँ पे आ जाएगा मच। अब मच क्यों आया? क्योंकि हाउ के साथ मच, हाउ मच मनी यानी कितना पैसा आप चाहते हैं। मेनी का यूज हमने क्यों नहीं किया? क्योंकि मनी, मनी क्या है? मनी एक अनकाउंटेबल नाउन है, मनी को हम नहीं गिन सकते। मनी का मतलब होता है धन। धन इट मीन्स हम धन में सब चीजें आ जाती हैं, रुपया, पैसा, सोना, चांदी, हीरे जवाहरात, सारी चीजें, यानी धन को हम नहीं गिन सकते। हाँ, लेकिन रुपीज की यदि बात आएगी तो यहाँ पे आ जाता हाउ मेनी रुपीज, यानी मनी की जगह जगह पे हमने लिखा रुपीज, तो रुपया को हम गिन सकते हैं, एक रुपया, दो रुपया, दस रुपया, बीस रुपया, सौ रुपया गिन सकते हैं ना। इट मीन्स वो काउंटेबल नाउन में आ जाएगा। तो यदि यहाँ पे रुपीज होता तो हम लिखते हाउ मेनी रुपीज, लेकिन यहाँ पे मनी लिखा है, मनी अनकाउंटेबल नाउन है, इसलिए हमने लिखा how much money you want.
एनी का यूज हम नहीं करेंगे क्योंकि एनी यहाँ पे फिट होगा ही नहीं, ठीक है। तो हाउ में, हाउ एनी ऐसा नहीं होगा, एनी मीन्स कोई, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, I have blank friends, a few, the few and few, तीनों दिया हुआ है, कौन सा आएगा? आई हैव, यहाँ पे आ जाएगा a few, I have a few friends. Few, a few क्यों आया? <clears throat> फ्यू या फिर द फ्यू क्यों नहीं आया? तो देखिए फ्यू का यूज हम नेगेटिव सेंस में करते हैं, यानी आपके पास पर्याप्त मात्रा में नहीं है, मेरे पास कुछ ही फ्रेंड है, कुछ ही फ्रेंड जिससे मेरा काम नहीं चल सकता, ऐसा अगर नेगेटिव बताना हो तब हम फ्यू का यूज करते हैं। अ फ्यू का यूज हम पॉजिटिव सेंस में करते हैं कुछ फ्रेंड के लिए, जैसे मेरे पास कुछ फ्रेंड है यानी I have a few friends. The few का यूज हम तब करते हैं जब सारे लोगों को जितने हैं उतने पूरे को बताना है तब, ठीक है। जैसे मेरे जितने फ्रेंड हैं, मेरे कुछ ही फ्रेंड है और सब के सबको अगर इंडिकेट करना है तो आएगा द फ्यू, लेकिन यहाँ पे मेरे कुछ फ्रेंड है ऐसा कहा जा रहा है तो यहाँ पे अ फ्यू ही अप्रोप्रिएट है। नेक्स्ट है my mother has been living in this house blank thirty years. From दिया है, सिंस दिया है, फॉर दिया है, क्या आएगा? तो फर्स्ट पार्ट में भी हमने चर्चा की थी कि सिंस और फॉर के बारे में, सिंस और फॉर के बारे में, ओके। तो my mother has been living, अब देखिए यहाँ पे आ, ये कौन सा टेंस है? ये परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है, इन दिस हाउस। तो यहाँ पे हम सिंस, फॉर एंड फ्रॉम तीनों का यूज कर सकते हैं, बट यहाँ पे देखिए थर्टी इयर्स, ये क्या है? ये है, ये समय की लंबाई है, और समय की लंबाई बताने के लिए हम किन का यूज करते हैं? फॉर का यूज करते हैं, इसलिए हमने लिखा फॉर थर्टी इयर्स। पॉइंट को दर्शाने के लिए हम यूज करते हैं सिंस का, सिंस को, और फ्रॉम का यूज जब दो टाइम को दिखाना हो कि बताना है कि दो हज़ार दस से दो हज़ार तेईस तक, ऐसा अगर दो टाइम दिखाना हो, फ्रॉम two thousand ten to two thousand twenty three, ऐसा अगर दिखाना हो, फ्रॉम संडे टू फ्राइडे, ऐसा यानी दो टाइम को दिखाना हो तब हम लिखते हैं फ्रॉम, ओके। तो इस तरह से सिंस का use point of time, for का use duration of time, time की लंबाई, लेंथ ऑफ टाइम, ठीक है। नेक्स्ट है she wants blank papers to write a story. She wants blank papers to write a story, यहाँ पे दिया है एनी, सम, फ्यू, क्या आएगा? तो यहाँ पे देखिए एनी का यूज तो होगा ही नहीं, क्योंकि एनी का यूज हम नेगेटिव एंड क्वेश्चन वाले, क्वेश्चन वाले सेंटेंस में करते हैं, इंट्रोगेटिव में करते हैं। फ्यू का मतलब कुछ होता है, लेकिन नेगेटिव सेंस में, यानी मेरे पास कुछ ही पेपर है, कुछ ही पेपर जिनसे मैं लिख नहीं सकता ठीक से, ऐसा नेगेटिव सेंस होता है तो फ्यू। लेकिन यहाँ पे सम यानी कुछ, कुछ पॉजिटिव सेंस में, तो सी वांट्स यहाँ पे आ जाएगा सम, Some papers to write a story, यानी वह जो है स्टोरी लिखने के लिए कुछ पेपर चाहती है, यानी उनको आवश्यकता है। तो यहाँ पे सम पॉजिटिव सेंस में। नेक्स्ट हम देख लेते हैं हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, no I don't want blank book. यहाँ पे देखिए एनी सम मेनी, क्या आएगा? आई डोंट वांट, यहाँ पे आ जाएगा हमारा एनी, एनी बुक। क्यों आया? सम का यूज हम कुछ के लिए करते हैं लेकिन पॉजिटिव सेंटेंस में, लेकिन ये नेगेटिव सेंटेंस है यानी एनी। इसके अलावा सम का यूज हम एक से ज्यादा वस्तु के लिए करते हैं, एक से ज्यादा वस्तु के लिए, यदि काउंटेबल नाउन है तब। मेनी का यूज हम कई के सेंस में करते हैं, यानी एक से ज्यादा के लिए ही करते हैं, यानी many books, many flowers, okay, इस तरह से। नेक्स्ट देख लेते हैं, they are not happy because blank food is left with them. यहाँ पे फ्यू है, अ लिटिल, अ फ्यू दिया है, कौन सा आंसर सही, कौन सा ऑप्शन सही होगा? They are not happy because blank food is left with them. Food, यहाँ पे फूड अगणनीय है, यानी हम खाना को नहीं गिन सकते, प्लेट को गिन सकते हैं। तो देखिए फ्यू, फ्यू है और अ फ्यू, इन दोनों का यूज हम काउंटेबल नाउन यानी गणनीय संज्ञा के साथ करते हैं, तो जाहिर सी बात है अ लिटिल आएगा, अ लिटिल ये अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज होता है, तो यहाँ पे अ लिटिल ठीक होगा, सही होगा। नेक्स्ट है I reached home blank Monday, मैं घर पहुँचा मंडे। यहाँ पे ऑन दिया है, सिंस दिया है, एट दिया है, क्या आएगा? तो इनमें से आएगा यहाँ पे ऑन। क्यों आएगा? सिंस तो आएगा ही नहीं, क्यों? क्योंकि सिंस का यूज हम परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में करते हैं, ओके। लेकिन एट ऑन जनरली सिंस का यूज हम परफेक्ट कंटिन्यूअस में करते हैं, लेकिन यहाँ पे ऑन और एट में ऑन क्यों आया, एट क्यों नहीं आया? क्योंकि घड़ी के टाइम के लिए एक बजे, दो बजे, दस बजे के लिए हम यूज करते हैं एट का, लेकिन घड़ी के टाइम से बड़ा जो संडे, मंडे, ट्यूसडे, इनसे हम ऑन का यूज करते हैं। दिनांक पे जैसे फर्स्ट जनवरी, सेकेंड जनवरी, तब भी ऑन का यूज करते हैं। इनसे बड़ा जो मंथ है इन जनवरी, फिर हम इन का यूज करते हैं। फिर जो, जो मंथ है, मंथ से भी बड़ा क्या है? मंथ से बड़ा है ईयर, तो ईयर के पहले भी हम इन का यूज करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, I have blank ten rupee note, यहाँ पे ए एन अंदर दिखा हुआ है, तो इनमें से कौन सा सही होगा? इनमें से आएगा अ, क्योंकि ये टेन, यहाँ पे टेन जो है वो क्या है? एक व्यंजन है। क्या है? व्यंजन है। तो यहाँ पे हम जैसे लिखेंगे तो ऐसे बोलेंगे ना टेन ट, इट मीन्स यहाँ पे ए आएगा। नेक्स्ट है I went to his home blank I did not meet him.
यहाँ पे एंड दिया है, इफ दिया है एंड बट दिया है, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? I went to his home, मैं उनके घर गया था। Okay, I did not meet him, मैं उनसे नहीं मिला। तो यहाँ पे एंड और तो आएगा ही नहीं, इफ यदि, यदि मैं उनसे नहीं मिला होगा ही नहीं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? बट, लेकिन, किंतु, परंतु। तो मैं उनके घर गया था लेकिन मैं उनसे नहीं मिला, बस यही, इसीलिए यहाँ पे बट अप्रोप्रिएट है। नेक्स्ट देखते हैं, she lives in blank apartment. यहाँ पे देखिए ए एन द, तीनों में से क्या आएगा? शी लिव्स इन, यहाँ पे आ जाएगा एन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने उच्चारण कर रहे हैं अपार्टमेंट, अ अपार्टमेंट, एन अपार्टमेंट, यानी स्वर उच्चारण, इसलिए एन। नेक्स्ट है how blank money do you need, तो यहाँ पे हाउ के साथ क्या आएगा? मच ही आएगा। How much money you need, how much money do you need, many आएगा ही नहीं, एनी नहीं आएगा। तो इस, इसके बारे में हमने चर्चा की थी। नेक्स्ट है he will wait, he will wait, उसके बाद ऑन, इन, टिल, कौन सा सही होगा? यहाँ पे आ जाएगा टिल। टिल मीन्स तक के सेंस में, वो तीन बजे तक वेट करेंगे या वेट करेगा, तो यहाँ पे टिल ही आएगा, ऑन तो आएगा ही नहीं, इन भी नहीं आएगा, इन मीन्स अंदर हो गया, ऑन यानी मी पर हो गया, ठीक है। शी हैज बीन स्टडिंग, ये परफेक्ट कंटिन्यूअस है। अब यहाँ पे सिंस एंड फॉर दोनों में से एक आने वाला है, तो यहाँ पे देखिए she has been studying blank four o'clock. Four o'clock क्या है? समय की लंबाई है या फिर पॉइंट ऑफ टाइम है, समय बिंदु है। तो ये four o'clock means four o'clock यानी चार बजे मतलब चार बजे, वो तो समय की बिंदु है ना, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? सिंस। नेक्स्ट देखते हैं they teach maths in our school. अब यहाँ पे क्वेश्चन टैग लगाना है। देखिए ये जो सेंटेंस है, तीन ऑप्शन है हमारे पास। सेंटेंस पॉजिटिव है यानी नेगेटिव आएगा, यानी ये पॉजिटिव वाला cut, negative. Don't they, they teach maths in our school, अब यहाँ पे आ जाएगा डोंट दे, ठीक है, क्लियर। ये पॉजिटिव है, यहाँ पे हमने नेगेटिव लिया, और ये तो प्रोनाउन है ही, इसलिए हमने प्रोनाउन को लिख लिया। ओके, देखते हैं next, do you have blank relatives in Delhi. यहाँ पे देखिए मच, एनी, नन, इनमें से कौन सा आएगा? इनमें से आ जाएगा एनी।
एनी क्यों आएगा? क्योंकि क्वेश्चन वाला सेंटेंस है। Do you have any relatives in Delhi? Much तो आएगा ही नहीं, मच मीन्स बहुत हो गया, ज्यादा हो गया। नन मीन्स कोई नहीं हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे any. The train is blank hour late. यहाँ पे ए एन द में से कौन सा आएगा? इनमें से देखिए, इसको पढ़ते क्या है? आवर, आवर, आ का उच्चारण, इट मीन्स यहाँ पे एन, एन आवर, ठीक है, स्वर उच्चारण, इसलिए। The teacher was standing the blank the students between among along. यहाँ पे देखिए, दो व-, दो लोगों के बीच में या दो चीजों के बीच में यदि बात आती है तब हम यूज करते हैं बिटवीन का। दो से ज्यादा, क्योंकि बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, दो से ज्यादा होंगे, इट मीन्स यहाँ पे अमंग, दो से ज्यादा के बीच की बात चले तो अमंग। अलोंग, अलोंग का यूज होता है अलोंग विथ, यानी साथ, तब यूज होता है अलोंग का। तो अलोंग तो आएगा ही नहीं क्योंकि विथ लिखा नहीं है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? Among. The teacher was standing among the students. Rajeshwari has been living in Korba blank 2024, sorry 2014. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? ऑन, सिंस, फॉर, क्या आएगा? यहाँ पे आ जाएगा सिंस, क्योंकि ये पॉइंट ऑफ टाइम है। 2014 ये पॉइंट है, ठीक है, ड्यूरेशन नहीं है, 10 साल 20 साल ऐसा नहीं है, इसलिए। नेक्स्ट है he jumped blank the river. यहाँ पे देखिए jumped on the river, on means होता है सतह पर, जैसे ये हो गया, आ, ये हो गया और यहाँ पे ऑन। इन, इन मीन्स अंदर वाली बात हो, जैसे किसी के अंदर की बात हो। इनटू, इनटू को हम गति दर्शाने के लिए यूज करते हैं ज्यादातर, तो यहाँ पे वो जंप कर रहा है, इट मीन्स यहाँ पे गति वाली बात है, तो ही जम्प्ड इनटू द रिवर, तो यहाँ पे इनटू आएगा। नेक्स्ट देखते हैं, he is blank a in the, यहाँ पे क्या आएगा? ही इज यूरोपियन, यहाँ पे क्या आएगा? यहाँ पे आ जाएगा ही इज, यहाँ पे आ जाएगा he is a European. An क्यों नहीं आया? क्योंकि ज्यादातर सोच रहे होंगे कि एन आना चाहिए क्योंकि ये तो स्वर है, नहीं, यहाँ पे हम पढ़ते क्या है? यूरोपियन, य से उच्चारण, य मीन्स व्यंजन, इट मीन्स यहाँ पे आ जाएगा a, he is a European. I have not got blank friends, some, much, any. इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? कौन सा आएगा? आई हैव नॉट गॉट, यहाँ पे आ जाएगा एनी। एनी क्यों आएगा?
क्योंकि नेगेटिव सेंटेंस है, मच तो आएगा नहीं, मच मीन्स ज़्यादा हो जाता है। Some, some means positive sentence में, जैसे मेरे पास कुछ फ्रेंड्स है, आई हैव सम फ्रेंड्स ऐसा बोल सकते हैं, या I have got some friends. लेकिन यहाँ पे I have not got any friends, मेरे पास कोई फ्रेंड नहीं है ऐसा, तो एनी आएगा। He has blank hope to get success, hope यहाँ पे little, a few, a few and a few दिया हुआ है। तो सीधी सी बात है, few, a few, the few का यूज हम काउंटेबल नाउन के साथ करते हैं, यानी गणनीय संज्ञा के साथ, जिसे हम गिन सकते हैं। लिटिल इट मीन्स जिसे हम नहीं गिन सकते। तो होप, आशा को आप गिन सकते हो क्या? नहीं गिन सकते। एक आशा, दो आशा, नहीं। तो यहाँ पे आंख बंद करके आप लिख लीजिए little. He has little hope to get success. Rajeshwari has been using this cycle blank twenty, uh, 2014 for from since, क्या आएगा? तो यहाँ पे आ जाएगा सिंस, क्योंकि ये point of time. You may come blank you like, आप आ सकते हैं यदि पसंद करते हैं, यू लाइक आप पसंद करते हैं। तो वाइल तो आएगा नहीं, क्योंकि वाइल इट मीन्स दो वर्ब, दो क्रिया एक साथ, दैट मीन्स की के सेंस में आ जाएगा, तो इफ ही आएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या जाए कि आप आ सकते हैं यदि आप चाहें, यदि आप पसंद करें। सो, इस तरह से आज हमने कुछ इंपॉर्टेंट ग्रामर के पार्ट्स बहुत अच्छे से समझ लिए हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो लेक्चर बहुत अच्छे से समझ आया होगा और आप हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि हमारी पूरी टीम आपके साथ है। आपको टॉप में लाने के लिए, आपको अच्छे से अच्छे नंबर लाने के लिए हमारे जो, हमारी जो टीम है वो लगे हुए हैं। तो आप भी हमारे साथ जुड़े रहिए और इस वीडियो को आप लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। और आप Abhipsa app Google Play Store से भी सीधे डाउनलोड कर सकते हैं और इंटरेस्टिंग वीडियोस और पूरा कोर्स भी ले सकते हैं। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।